नमस्कार दोस्तों, मैं बाबूराम पटेल आप सबका अपने YouTube channel Biology Zone में आज एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का यह हमारा जो दूसरा लेक्चर है, आज के भी अपने इस लेक्चर में हम ऐसे प्रश्नों को लेकर आए हैं जो कि tgt_pgt, NEET और जीआईसी में पूछे जाने के साथ साथ IAS और पीसीएस में भी ये प्रश्न आ चुके हैं। इसका मतलब ये प्रश्न बहुत ही दमदार हैं। तो चलिए देख लिया जाए अपने इस लेक्चर में। तो दोस्तों आज भी आप वही मजा ले आ दीजिए जो कल मजा आ गया था। तो वीडियो को शेयर कर दीजिए, एक बार फटाक से शेयर कर दीजिए। चलिए देख लिया जाए आज का पहला प्रश्न क्या कह रहा है। तो दोस्तों आज का जो पहला प्रश्न है हमारा, देख लीजिए क्या कह रहा है, और कॉपी और पेन लेकर आप बिल्कुल बैठ जाइए इसको हल करने के लिए कि आपके कितने प्रश्न सही होते हैं। तो देखिए कह रहा है पहला प्रश्न, कह रहा है मैच द फॉलोइंग लिस्ट, यानी जो निम्नलिखित जो लिस्ट दी गई हुई है इसमें मैच कराइए, list first and list second. ठीक है, match the following list first to list second and by using the given code, यानी कोड की सहायता से लिस्ट फर्स्ट का लिस्ट सेकंड से मैच कराइए, चूज द करेक्ट आंसर और सही उत्तर को चुन लीजिए। ठीक है, ऐसा कह रहा है। तो ध्यान दीजिए जरा, आपको चूज करना है। तो यहां देखिए लिखा है बर्ड और लिखा है पैलियोबायोलॉजी। ठीक है, इसका मतलब है अध्ययन कह रहा है। तो बर्ड के अध्ययन को क्या कहते हैं दोस्त? बर्ड के अध्ययन को कहते हैं ऑर्निथोलॉजी। ठीक है, ऑर्निथोलॉजी। और इनहेरिटेंस के अध्ययन को क्या कहते हैं? इनहेरिटेंस का अध्ययन होता है जेनेटिक्स। ठीक है, और इन्वायरमेंट का अध्ययन क्या होता है? इकोलॉजी। और फॉसिल का अध्ययन क्या कहलाता है? पैलियोबायोलॉजी। ठीक है, तो अब आपको देखना है कि इसमें कौन सा मैच कर रहा है। फटाक से आप लोग भी बिल्कुल बताते रहिए भाई। ठीक है, वाह क्या बात है, मजा आ जाए बिल्कुल इसी तरीके से। तो यहां पर ए का जो है तीसरे से मैच कर रहा है, तो देख लीजिए ए में तीसरा कौन है, यहां तीसरा, ए का जो है तीसरा है, इसका मतलब जो बी है यही मैच कर रहा है। ठीक है, बी वाला सेट मैच कर रहा है, ए का तीसरा और बी का चौथा, बी का चौथा, सी का दूसरा और डी का पहला। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? B is the right answer. ठीक है, B is the right answer. चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ लेते हैं कि आज का हमारा दूसरा प्रश्न क्या है, उसको भी देख लिया जाए। तो दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है दोस्त, इसको देखिए जरा। कह रहा है study of bones, study of bones are under which branch of science. ठीक है, विज्ञान की ऐसी शाखा जिसमें बोन्स का अध्ययन किया जाता है उसे क्या कहते हैं? क्या कहते हैं जिसमें बोन्स का अध्ययन किया जाता है, विज्ञान की वह कौन सी शाखा है? फटाक से कमेंट करके आप बता दीजिए एक बार। ठीक है, और बिल्कुल आप एक बार आप लोग बिल्कुल शेयर कर दीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ सकें आज के हमारे इस लेक्चर में। तो देखिए हम आपको बता दें कि स्टडी ऑफ बोन्स क्या कहलाती है, विज्ञान की शाखा जो इसमें हम बोन्स का अध्ययन करते हैं उसे कहते हैं ऑस्टियोलॉजी। क्या कहते हैं दोस्त? ऑस्टियोलॉजी। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा osteology is the right answer. ठीक है, ऑस्टियोलॉजी। अब देखिए इनको भी देख लिया जाए ये कौन से लॉजी हैं। ठीक है, जैसे अब यहाँ ओरोलॉजी कह रहा है, तो ओरोलॉजी क्या है? स्टडी ऑफ माउंटेन्स। ठीक है, माउंटेन का अध्ययन कहलाता है ओरोलॉजी, ठीक है, किसका अध्ययन? माउंटेन का अध्ययन, ठीक है। अब कह रहा है सीरोलॉजी, तो सीरोलॉजी क्या है? स्टडी ऑफ सीरम, ठीक है, सीरम के अध्ययन को कहते हैं हम सीरोलॉजी, स्टडी ऑफ सीरम। और जियोलॉजी जो कह रहा है, जियोलॉजी क्या है? जो जियोलॉजी है दोस्त, हम आपको बता दें, study of internal structure of the earth and matter found inside it, ठीक है, अर्थ का अध्ययन कहलाता है और इसके अंदर जो पाए जाने वाले द्रव्य हैं उसका अध्ययन कहलाता है जियोलॉजी, ठीक है। चलिए आज का जो हमारा तीसरा प्रश्न है, तीसरे प्रश्न को हम देख लेते हैं। तीसरा प्रश्न क्या कह रहा है? तो दोस्त जो तीसरा प्रश्न है, देखिए कह रहा है तीसरा प्रश्न कि which which is the oldest organism on earth, यानी निम्नलिखित में से कौन सा पुराना जीवधारी है, ओल्डेस्ट ऑर्गेनिज्म पुराना जीवधारी है, यानी ऑन अर्थ, पृथ्वी पर सबसे पुराना जीवधारी कौन है जो सबसे पहले आ गया था, ठीक है, ऐसा कह रहा है। कह रहा है ब्लू ग्रीन एल्गी है कि फंजाई है कि अमीबा है कि यूग्लिना है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हम आपको बताते हैं दोस्त। बिल्कुल बिल्कुल यही यही ऐसा ही होना चाहिए बिल्कुल भाई, लेकिन कुछ लोगों के भी गलत जा रहे हैं क्वेश्चन, ठीक है, लेकिन देख लीजिए हम आपको बता देते हैं इसका जो राइट आंसर है ब्लू ग्रीन एल्गी है, ठीक है, बीजीए नील हरित शैवाल है जो कि पृथ्वी पर सबसे पुराना जीवधारी है, ठीक है, राइट आंसर ए हो जाएगा इसका। चलिए प्रश्न नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर चार क्या कर रहा है उसको भी देख लिया जाए। चार नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, कह रहा है latest ancestor of modern human is, ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फटाक से बताइए। कह रहा है जावा मैन, जावा मैन है कि क्रो मैग्नान मैन है कि नेंडरथल मैन है कि पैकिंग मैन है। और देखिए आज भी ये देखते जाइए, हम ऐसे प्रश्नों को लेकर आए हैं जो कि आईएएस और पीसीएस में पूछे गए हैं। तो हम आपको बता दें इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा वो हो जाएगा इसका क्रोमैग्नान मानव, B is the right answer. तो चलिए आज का जो हमारा पांचवां प्रश्न है, पांचवें प्रश्न की तरफ भी हम बढ़ लेते हैं। पांचवा प्रश्न क्या कह रहा है इसको भी देख लिया जाए। कह रहा है पांचवा प्रश्न, which one of the following, निम्नलिखित में से एक कौन है एनिमल, निम्नलिखित में से कौन एक जीवधारी है, हैव थ्री चैम्बर्ड हार्ट, जिनमें थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है, ठीक है, कौन सा ऐसा जीवधारी कह रहा है, मंकी में होता है तीन चैम्बर्ड हार्ट, कि क्रोकोडाइल में होता है, कि फिश में, कि फ्रॉग में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई, इसका राइट आंसर बता दीजिए फटाक से, और बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होने चाहिए आपको। और देखिए आपको पढ़ना है तो दिन और रात नहीं देखना है मेरे दोस्त कि कब रात है, कितना बजा है, कि दिन है कि रात है, कि शाम है कि सुबह है, लेकिन हाँ पढ़ते रहना है, पढ़ते रहना। देखिए कहा गया है कि सिलेक्शन एक जिद होती है, ठीक है, अगर आपके अंदर वो जिद आ गई तो आपका सिलेक्शन श्योर हो जाएगा। तो चलिए देख लिया जाए। <coughs> देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पांच नंबर का राइट आंसर है frog. Frog is the right answer, D is the right answer. अब आपको बता दें इसमें कितना चैम्बर्ड होता है, थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है, ठीक है, किसमें, फ्रॉग में होता है, ठीक है। अब थोड़ा सा आप हम आपको बता देते हैं जो एम्फीबिया होते हैं और रेप्टाइल्स होते हैं उनमें हार्ट जो होता है थ्री चैम्बर्ड होता है, ठीक है, एम्फीबिया और रेप्टाइल्स में।
टू एट्रिया होता है एंड सिंगल वेंट्रिकल होता है। Heart of the frog has three chamber, जो फ्रॉग होता है उसमें जो होता है, अभी मैंने बताया कि कितने चैम्बर होते हैं, तीन चैम्बर होते हैं, ठीक है। अब जो फिश होती है, फिश में दो चैम्बर होता है, दो चैम्बर हार्ट होता है किसमें, फिश में। और जबकि मंकी और क्रोकोडाइल में फोर चैम्बर होता है। मंकी और क्रोकोडाइल में कितना चैम्बर होता है, इसमें फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, ठीक है। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा D is the right answer. चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, प्रश्न नंबर सिक्स। देखिए सिक्स नंबर कह रहा है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, ठीक है। समझिए जो निम्नलिखित स्टेटमेंट जो कथन दिए गए हैं उनको समझिए और इसमें से उत्तर निकाल लीजिए। कह रहा है tape worm is a hermaphrodite, जो टेप वर्म कह रहा है कि ये हर्माफ्रोडाइट होता है, ठीक है, टेप वर्म इज हर्माफ्रोडाइट, तो क्या ये बात सही है? जी बिल्कुल सही है, ठीक है। हर्माफ्रोडाइट मतलब मेल और फीमेल एक ही पर होंगे, ठीक है, अलग अलग तो होगा नहीं। टेप वर्म टीनिया सोलियम। कह रहा है round worm has a separate sexes, जो राउंड वर्म होता है कह रहा है तो इसमें अलग अलग सेक्सेस होते हैं, जी बिल्कुल मेल अलग है और फीमेल अलग है, सही बात है। कह रहा filaria is caused by nematode, जी बिल्कुल फाइलेरिया भी किसके द्वारा होता है, निमेटोड के द्वारा होता है, ठीक है। अब कह रहा है guinea worm is an annelid, जो गुनिया वर्म है कह रहा है यह एनिलिड है, तो क्या यह बात सही है? नहीं, यह बात सही नहीं है। अर्थात इसमें से जो है जो सही बात है वो कौन सी है, हम आपको बता दें। देखिए इसमें से तीन ऊपर जो है वह क्या है, वो सही है हमारा, ठीक है, जो तीन है, अर्थात इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पहला दूसरा तीसरा किसमें है भाई, ये बी नंबर में, पहला और दूसरा और तीसरा इज द राइट, ठीक है। अर्थात हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा B is the right answer, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ लेते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है, उसकी तरफ हम देख लेते हैं, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर सात कह रहा है, कह रहा है कि which of the following group of animals are nocturnal animal, यानी निम्नलिखित में से कौन रात्रिचर, रात्रिचर जंतु हैं, ठीक है। रात्रिचर कौन से ऐसे जंतु हैं जो रात्रि में चलते हैं, ठीक है। कह रहा है कि हाउस फ्लाई, बेडबर्ग, पैरट। अब भाई आप अपने बारे में ना सोचें, आप लोग अपने बारे में ना सोचें कि कुछ भाई मनुष्य भी रात में चलते हैं, तो जो प्रेमी प्रेमिका होते हैं ज़्यादा आजकल रात ही में चल रहे हैं, ठीक है। आज का माहौल ही ऐसा है, तो इनको आप छोड़ दीजिए। यहाँ देखिए ऐसे, इसीलिए मानव दिया ही नहीं है, मानव एक एक्सेप्शन हो जाता है। कह रहा है कि हाउस फ्लाई, बेड बग, पैरट, ठीक है, ये पैरट जो तोता होता है दिन में नहीं टुई टुई करता है, ये नहीं हो जाएगा हमारा, ये गलत। कह रहा मॉस्किटो, बैट, आउल, मॉस्किटो मच्छर रात ही में तो ये आ जाता है, मच्छर देखेगा कि हाँ कौन सो रहा है, आ जाएगा। अब बैट जो चमगादड़ यहू रात में चलेगा, आउल उल्लू यहू आ जाएगा, ठीक है। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा B is the right answer, ठीक है। और जबकि सी मॉस्किटो, मॉस्किटो, स्पैरो, स्पैरो जो गौरैया होती है, जो डियर होता है, भालू, ये सब कहाँ रात में होंगे, ऐसा कुत्ता भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो ये तीन ऑप्शन गलत, हमारा जो राइट आंसर है वो क्या है, B is the right answer. बिल्कुल आप लोग चेक करते रहिए, अपने नोट करते रहिए कि आपके प्रश्न कितने सही जा रहे हैं, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर आठ की तरफ चलते हैं। प्रश्न नंबर आठ क्या कह रहा है, इसकी तरफ हम बढ़ लेते हैं। प्रश्न नंबर आठ कह रहा है, प्रश्न नंबर आठ में Poisonous fangs of a snake are modified form of, जो पॉइजनस फैंग्स होता है जिसका फन नहीं आ जाता है एकदम सनसना के एकदम जो सांप आ जाता है, कह जाता है, कह रहा है कि मॉडिफाइड किसका रूपांतरित रूप है, कह रहा है मैंडिबुलर टीथ का रूपांतरित रूप है कि पैलेंटाइन टीथ है कि कैनाइन टीथ है कि मैक्सिलरी टीथ है। ये भाई ये क्वेश्चन तो बहुत बार आया है, बहुत बार आ चुका है, तो इसमें निसंदेह आपको बिल्कुल बिल्कुल यही होना चाहिए। अब देखिए सड़ासड़ आप लोगों का कमेंट बहुत ही तगड़ा, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भाई, इसका राइट आंसर क्या होगा भाई, टी नंबर, अर्थात maxillary teeth is the right answer, ठीक है। अब देख लिया जाए अगला प्रश्न नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर नौ क्या कह रहा है, प्रश्न नंबर नौ कह रहा है the storage organ, storage organ of which of the following plant is not a stem. मतलब जो भोजन का संग्रह करता है, यानी पौधे का जो भोजन का संग्रह करता है उसमें स्टेम कौन सा नहीं है। कह रहा है शुगर केन, जो गन्ना होता है, गन्ना यही तो चूसते हैं, तना ही तो होता है ना गन्ना का, ऐसे नोड और इंटर नोड में बटा होता है, ठीक है, गन्ने में यहाँ जो है जड़ होती है पूरी, तो ये तो तना ही है। कह रहा है जिंजर, जिंजर भी तना है, अभी कल ही के क्वेश्चन में हम ले आए थे, ये भी तना है, स्टेम है। कह रहा है पोटैटो, अब पोटैटो जो ट्यूबर है, जो पोटैटो आप खाते हैं आलू, तो ये भी क्या है, ये भी क्या है, स्टेम है, स्टेम है। कह रहा स्वीट पोटैटो, मीठी आलू, मतलब शकरकंद, शकरकंद, तो ये भाई ये तो रूट हो गई, ये कहाँ तना तो नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, D is the right answer. बिल्कुल ऐसे ही प्रश्नों को आपको छाटने हैं। चलिए प्रश्न नंबर दस की बात करते हैं। प्रश्न नंबर दस क्या कह रहा है इसको भी देख लिया जाए। कह रहा है इन द फॉलोइंग पेयर्स, निम्नलिखित जोड़ों में ऑफ प्लांट्स, पौधों के निम्नलिखित जोड़ों में एंड दियर एडिबल पार्ट, और इसके खाने योग्य भाग में, which pair is not correctly match, कौन सा जो है मैच नहीं कर रहा है, ठीक है, ऐसा कह रहा है। कह रहा है ginger rhizome, onion fleshy leaf, potato roots और कोकोनट इंडोस्पर्म, मतलब किसका कौन सा भाग खाया जाता है, ऐसा कह रहा है, किसका कौन सा भाग खाया जाता है। भाई जो जिंजर है ये तो राइजोम है, ये है, अभी बताया मॉडिफाइड स्टेम है ना, राइजोम जिंजर, ये तो है ही। और जो ओनियन होती है फ्लैसी लीफ, गूदेदार जो पत्ती उसकी होती है, यही तो जाकर चपटी हो जाती है, जो प्याज होती है, ये भी सही है, ये भी सही है। कर कोकोनट इंडोस्पर्म, इसका भ्रूण पोष खाया जाता है कोकोनट का भाई, लेकिन पोटैटो का तो स्टेम खाया जाता है, क्या खाया जाता है, स्टेम, ठीक है, स्टेम होता है, तना होता है जो पोटैटो होता है, ये इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी, सी ही मैच नहीं कर रहा है, ठीक है, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह की बात करते हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, इसको तरफ, इसकी तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। कह रहा plants adapted to dry climate are known as, ठीक है, ऐसे पौधे जो अडाप्ट कर लेते हैं अपने आप को किस कंडीशन में, शुष्क क्लाइमेट में, उस क्या कहलाते हैं, ठीक है, शुष्क क्लाइमेट में जो अपने आप को एडाप्ट कर लेते हैं ऐसे पौधे क्या कहलाते हैं, ठीक है। कह रहा है कि एपीफाइट कहलाते हैं, कि जीरोफाइट कहलाते हैं, कि हाइड्रोफाइट कहलाते हैं, कि मीन प्लांट्स कहलाते हैं, तो क्या कहलाते हैं। इसका राइट आंसर भाई क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा xerophyte. Xerophyte is the right answer, B is the right answer, xerophyte होते हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ लेते हैं कि बारह नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है कि after bringing out of water फिशेस डाई बिकॉज, मतलब ये देखिए भाई कह रहा है कि मछली को अगर जल से अलग कर दीजिए, जैसे प्रेमी को प्रेमिका से अलग कर दीजिए तो मर जाएगा, काहे मर जाएगा, ठीक है। इसी तरह कह रहा है कि मछली को अगर पानी से अलग कर दीजिए तो मछली मर जाती, क्यों मर जाती? कह रहा है कि they get excess quantity of oxygen, कह दियर बॉडी टेम्परेचर इंक्रीजेज, इनका बॉडी टेम्परेचर बढ़ जाता है। कह रहा they can not breathe, सांस नहीं ले पाते, they can not move in water, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई, क्यों मर जाते हैं? तो हम जो आपको बता दें, आपके हिसाब से क्या होगा बताइए, अर्थ लगाइए इसमें, कई लोगों के दिमाग अलग अलग जाग रहे होंगे भाई। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दे कैन नॉट ब्रीद, बाहर वो सांस नहीं ले पाते हैं, ठीक है, बाहर सांस नहीं ले पाते हैं, तो इसका C is the right answer, ठीक है। क्योंकि फिशेस जो होते हैं वो सांस लेते हैं किसकी सहायता से, वो गिल्स की सहायता से सांस लेते हैं, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर तेरह की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तेरह क्या कह रहा है इसको भी देख लिया जाए। कह रहा है मेजर कंपोनेंट ऑफ कॉटन, जो कॉटन होती है, कॉटन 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 मतलब क्या, रुई। कह रहा है इस मेजर कंपोनेंट क्या होता है, कह रहा है प्रोटीन होता है कि फैटी एसिड होता है कि सेलुलोज होता है कि ग्लिसरीन होता है। इसका राइट आंसर क्या होगा भाई, इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई cellulose, cellulose is the right answer, ठीक है। अब हम आपको बता दें जो सेलुलोज होती है इसमें 91% होती है, कितना परसेंट, 91%, बाप रे बाप, इक्यानवे परसेंट होती है। वाटर 7.85% होता है, ठीक है, बाकी सब होते हैं जो एक से कम ही होते हैं, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 14 की बात करते हैं। प्रश्न नंबर 14 क्या कह रहा है, कह रहा we go we get morphine from, हम मॉर्फिन किससे प्राप्त करते हैं, मॉर्फिन किससे प्राप्त करते हैं, कह रहा है कि फ्लावर से प्राप्त करते हैं कि लीफ से प्राप्त करते हैं कि फ्रूट से कि स्टेम से, किससे प्राप्त करते हैं, ऐसा कह रहा है भाई, ठीक है। और आप क्या कह रहे हैं, आप भी तो देखिए कई लोगों के तो बहुत तगड़े उत्तर जाते हैं भाई, दिल खुश हो जाता है भाई, दिल खुश हो जाता है, ठीक है। जैसे अब इसमें से तगड़े जैसे श्रीधर जी हैं, अभिषेक जी हैं, ठीक है, आदित्य जी हैं, और आप लोगों के तो आंसर की बात ही क्या है, ठीक है, मजा आ जाता है देखकर, ठीक है। चलिए देख लीजिए भाई, किससे मॉर्फिन प्राप्त करते हैं, फ्लावर से, लीफ के, फ्रूट की स्टेम से, किससे प्राप्त करते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा जी, बिल्कुल फ्रूट से, किससे, फ्रूट से प्राप्त करते हैं morphine, C is the right answer, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, अगले क्वेश्चन की तरफ पढ़ते हैं। 15 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि which part of animal cells is called power house, यानी कह रहा है कि जंतु कोशिका में कौन सा भाग, जंतु कोशिका का कौन सा कोशिकांग पावर हाउस ऑफ सेल कहलाता है। कह रहा है cell wall, nucleus, mitochondria, entire cell, ठीक है। अब इसमें तो दनादन ही है, जैसे कमेंट आ रहे हैं यही दनादन, ठीक है।
और मैं आपको बता दूं एक बार फिर से, भाई तगड़े आप लोग भाई देखिए ईमानदारी नहीं दिखाते भाई, शेयर नहीं करते वीडियो को, शेयर कर दीजिए भाई फटाफट, ठीक है। और जो लोग लाइक नहीं करिए थोड़ा लाइक भी कर दीजिए यार, अपना भी मनोबल बढ़ेगा तो आपका भी मनोबल बढ़ेगा, ठीक है। आप समझ ही रहे हैं, कहना पड़ जाता है आप लोगों को, ठीक है। चलिए अगर नहीं विचार है तो कोई बात ही नहीं भाई, ठीक है। लेकिन हाँ एक बार हम तो कहेंगे कि भाई लाइक करना आपका परम कर्तव्य है, बाकी आप समझें। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell कहा जाता है, कोशिका का ऊर्जा घर कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है उसकी तरफ बढ़ लेते हैं। प्रश्न नंबर 16 कह रहा है कि which of the following is responsible for controlling heredity character of living cell. जीवित कोशिकाओं में जो हेरिडिटी कैरेक्टर्स होता है, अनुवांशिक जो लक्षण होते हैं, उसको कौन कंट्रोल करने के लिए, नियंत्रित करने के लिए कौन उत्तरदायी होता है? कह रहा है एंजाइम होता है कि हार्मोन होता है कि डीएनए होता है कि आरएनए होता है कि नन ऑफ the above या more than one of the above. देखिए इसमें पांच ऑप्शन दे दिया है भाई। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बता दीजिए फटाक से। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर तो हम आपको बता दें, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा डीएनए। क्या हो जाएगा? डीएनए, क्योंकि यही तो पूरा करता है, ठीक है, यही तो पूरा करता है अनुवांशिक जो कंट्रोल है पूरा डीएनए का काम ही है, ठीक है, जेनेटिक मटेरियल है डीएनए, ठीक है। तो D is the right answer, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 17 की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 17 क्या कह रहा है भाई? देखिए थोड़ा सा संख्या आ जाती तो हमको भी मजा आता है, हमारा भी ऊर्जा हमारी भी बढ़ जाती है भाई, ठीक है। मानो तो हम भी हैं भाई। देखिए कभी कभी हमसे भी भूल चूक हो सकती है, ऐसा हम नहीं कहते, ठीक है, कभी कभी हो सकता है कभी कभार, लेकिन हाँ 99%, 99.99% भूल होने की संभावना भी नहीं है, ठीक है। चलिए देख लिया जाए भाई। 17 नंबर कह रहा है कि राइबोजाइम आर, राइबोजाइम क्या होते हैं? कह रहा है डीएनए होता है राइबोजाइम, कि आरएनए होता है, कि प्रोटीन्स होता है, कि नन ऑफ these होता है। राइबोजाइम, अरे बाप रे ऐसा नाम आ गया, राइबोजाइम क्या है, ठीक है। अब बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइ, राइबोजाइम क्या है? देखिए इस फटाक से बताइए, फटाक से फटाक से। तो इसका राइट आंसर जी बिल्कुल यही होगा, बी नंबर आरएनए, ठीक है, क्योंकि ribozyme is a ribonucleic acid RNA होता है, एंजाइम होता है, that catalyses a chemical reaction, ठीक है। किसको प्रेरित करता है? रासायनिक अभिक्रिया को, रासायनिक समीकरण को, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 18 की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 18 क्या कर रहा है उसको भी देख लिया जाए। कह रहा है which combination of chromosome in mankind give birth to a male child, ठीक है, यानी इसमें से कौन सा जो है कॉम्बिनेशन है, गुणसूत्र का कौन सा जो है कॉम्बिनेशन है जो नर, नर अर्थात पुरुष को जन्म देने के लिए उत्तरदायी होता है, ठीक है, नर चाइल्ड। अब आप समझ लीजिए कि बच्चा जो होता है, आप कहेंगे बालक, बालक को जन्म देने के लिए, बालिका नहीं, ठीक है। कह रहा कौन सा गुणसूत्र इसमें से सही है, कौन सा कॉम्बिनेशन है, तो कह रहा है कि X of male and X ऑफ फीमेल नहीं, इस तो लड़की हो जाएगी, लड़की, ठीक है, लड़की हो जाएगी। X of male Y of female, ठीक है, वाई जो है वो फीमेल का जो कह रहा है वाई, तो फीमेल में वाई कहाँ होता है, फीमेल में तो एक्स ही एक्स होता है ना, तो यह गलत हो गया, यह गलत हो गया, यह गलत हो गया। कह रहा है Y of male and X of female, जी बिल्कुल, फीमेल से अगर एक्स आ गया और मेल से अगर वाई आ गया तो यही जो जन्म लेगा ये क्या होगा, नर होगा, ठीक है, मतलब बालक होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, C is the right answer, ठीक है, C is the right answer. चलिए प्रश्न नंबर 19 की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 19 क्या कर रहा है इसको भी देख लिया जाए। कह रहा है which of the following is a source of biofertiliser, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है जैव उर्वरक का अच्छा स्रोत है, जैव उर्वरक का कौन सा अच्छा स्रोत है, ऐसा कह रहा है। कह रहा है ईस्ट है कि क्लोरेला है कि एजोला है कि मोल्ड है, क्या है भाई? ईस्ट तो है नहीं, ठीक है, बेकर वेकर में बेकर्स होता है, ब्रेड व्रेड बनाने में यूज होता है, फंगस है। क्लोरेला तो है नहीं भाई, ये स्पेस रिसर्च रिसर्च में क्लोरेला जो है शैवाल है, मोल्ड भी नहीं है। एजोला क्या है इसका राइट आंसर, एजोला। और देख लीजिए बहुत ही एक प्रश्न जो आज हम लेकर आए हैं पूरे पीसीएस और आईएएस के ही प्रश्न हैं, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, azolla is the right answer, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 20 की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 20, बिल्कुल जैसे कल मजा आया था वैसे आज भी मजा भी आ रहा है और, और भी मजा आ जाए भाई, एक बार और भाई वीडियो को शेयर कर दीजिए यार, बार बार कहता हूँ, थोड़ा सा हमको भी थोड़ा तसल्ली मिल जाती है, एक बार संख्या फिर से दिखा दीजिए, ठीक है। चलिए देख लिया जाए क्वेश्चन नंबर 20 क्या है। और देखिए हम आपको बता दें, आपको बताते रहते हैं कि आप अगर ये सोच लिए कि नहीं नहीं पढ़ लेंगे, कल पढ़ लेंगे, टाल देंगे तो पढ़ नहीं पाएंगे, ठीक है। इसलिए जो काम आपको करना है बिल्कुल जुट के ही करना है। कुछ लोग सोचते हैं चलिए वीडियो तो बना रहे हैं गुरुजी, अपलोड भी हो जाएगा, बाद में भी देख लेंगे, तो वैसे उनका वो टालने वाले लोग होते हैं, उनके चक्कर में आप ना पड़िए, ठीक है, क्योंकि वो यही टालते हैं तो उनका भी सिलेक्शन वही कहता है, सिलेक्शन भी कहता है चल बेटा मैं भी तुझे टाल दूंगा बाद में, ठीक है। तो ऐसे आप नहीं, आप डेली मैं ये वीडियो लेकर के आऊंगा, आप डेली आप लोग रहिए, ठीक है, तब मजा आ जाएगा। कैसे नहीं होता है सिलेक्शन आपका, ठीक है, देखते हैं हम भी। चलिए कर रहा है which of these not correctly match, निम्न में कौन सा है मैच नहीं कर रहा है, ऐसा करा कह रहा है blue green algae bio fertiliser है, तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है। कह रहा है ये अगला क्या कह रहा है, क्राइसोपा कह रहा है, क्राइसोपा माहो कंट्रोल, जी बिल्कुल माहो को कंट्रोल करता है क्राइसोपा, ठीक है। और bio 902 variety of mustard, जी बिल्कुल मस्टर्ड की ही वैरायटी है। कह रहा है एजोटोबैक्टर बायो इंसेक्टिसाइड, अरे भाई बायो इंसेक्टिसाइड कहाँ है, ठीक है, एजोटोबैक्टर, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, D is the right answer, यही मैच नहीं कर रहा है। चलिए 21 की बात करते हैं, 21 क्या कह रहा है इसको भी देख लिया जाए। कह रहा है एजोला, एजोला एक क्या है, कह रहा है एक्वेटिक फर्न है कि एक्वेटिक एल्गी है कि एक्वेटिक बैक्टीरिया है कि नन ऑफ these, these तो है नहीं, एल्गी तो है नहीं, और ये बैक्टीरिया भी नहीं है, तो क्या है, एक्वेटिक फर्न है। क्या है दोस्त, aquatic fern, A is the right answer, ठीक है, फर्न है भाई, एक्वेटिक चीज जलीय फर्न है।
सबसे छोटा टेरिडोफाइट भी तो एजोला है, ठीक है, जलीय पौधा है और ये बार बार आता है, बहुत बार आया है भाई, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है, कह रहा है the maximum amount of element found in human body, यानी मानव के शरीर में कौन सा ऐसा तत्व है जो सब सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, ऐसा कह रहा है। मानव शरीर में कौन सा ऐसा तत्व है जो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, कह रहा है आयरन है एफ ई, कह रहा है सोडियम है एन ए, कह रहा है फास्फोरस है पी, कह रहा है कैल्शियम सी ए। कौन सा है भाई? आयरन और का लोहा वह राड लगी है का, सोडियम जो भड़क उड़क नहीं, कैल्शियम है। इसका राइट आंसर क्या है? बिल्कुल कैल्शियम है यार। ऐसे प्रश्न कुछ होते हैं जो आपको हमेशा याद ही होने चाहिए, ठीक है। और ऐसे प्रश्नों को अगर याद नहीं किए तो आप कॉन्फिडेंट लेवल भी नहीं बढ़ेगा। आप कुछ लोग कहेंगे सर इतने सरल आप ले आ रहे हैं, इतने सरल तो आएगा नहीं। भाई सरल नहीं है, आपका कॉन्फिडेंट सरल है, ठीक है। तो ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होइए, कॉन्फिडेंट होना चाहिए लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है उसकी तरफ बढ़ लेते हैं। प्रश्न नंबर 23 कह रहा है कि द नंबर ऑफ टीथ, यानी दांत की संख्या जो है that are develop twice in the life time of human beings, मतलब ऐसे दांत की संख्या जो मानव के जीवन में दो बार उगती है, ऐसी कितनी संख्या होती है, ठीक है। अब यहां देख लीजिए, इसका मतलब साफ साफ कह रहा है कि दूध का दांत पूछ रहा है, दूध ही के दांत तो जीवन में दो बार उगते हैं, एक बार गिर जाते हैं फिर निकलेगा, ठीक है, सभी मनुष्यों के गिर जाते हैं। जो दांत होते हैं, दांत तो 32 होते हैं, अब आप जानते हैं दंत फार्मूला भी इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस, ठीक है, two one two three two upon two one two three, ठीक है। तो इसमें इंसीजर, कैनाइन, प्री मोलर और मोलर आप जानते ही हैं। तो इसमें से दूध के दांत कितने होते हैं? दूध के दांत होते हैं 20। कितने होते हैं? 20 होते हैं और 12 अस्थायी दांत होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? C is the right answer. ये जीवन में दो बार उगते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या कर रहा है, प्रश्न नंबर 24, उसको भी देख लिया जाए। कह रहा है which one of the following enzymes, निम्नलिखित एंजाइम से कौन सा convert protein into amino acid, जो प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदल देता है, ऐसा कौन सा एंजाइम है, ठीक है। बिल्कुल आप लोग भाई जितने लोग जुड़े हैं दिल खुश कर देते हैं आप लोग, ठीक है। इसी तरीके से आप लोग डेली आप जुड़िए, ठीक है, तब मजा आ जाएगा। अभी लेक्चर भी हम अपलोड करने वाले हैं, कल तो आप लोगों ने दिल ही खुश कर दिया था, बिल्कुल मस्त कर दिया था। कल से लेक्चर देखिए, अभी एक दो दिन से मस्त लेक्चर आने वाले हैं, ठीक है, और फेस कैम वीडियो होगा, ठीक है। तो कह रहा है कि कौन सा जो है, हाँ फिर से देख लेते हैं, which one of the following enzyme, कौन सा enzyme convert protein into amino acid, protein को अमीनो एसिड में कौन कन्वर्ट करता है, ऐसा कह रहा है। कह रहा है पेप्सिन है कि लैक्टेज है कि यूरिएज है कि जाइमेज है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पेप्सिन है भाई। क्या है? Pepsin. Pepsin is a protein digestive enzyme, ठीक है, which is secrete by gastric gland of the stomach, ठीक है, which digest to the protein into smaller peptides and amino acid, ठीक है। चलिए इसका राइट आंसर क्या हो गया भाई? Pepsin is the right answer. चलिए 25 नंबर को देख लेते हैं भाई। 25 नंबर क्या कह रहा है इसको भी देख लेते हैं। कह रहा है कंसीडर द फॉलोइंग, अब निम्नलिखित जो कथन है इसको समझिए, समझिए भाई निम्नलिखित कथन को। ऐसा कह रहा है, कह रहा है दिस इज द सेकेंड, किसी के बारे में सही कह रहा है कि गलत कह रहा है कि this is the second largest gland, दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, ऐसा कह रहा है। पहली ग्रंथि जो बड़ी है वो तो लीवर है, आप जानते हैं। दूसरी सबसे बड़ी लार्जेस्ट ग्लैंड कौन है ऑफ द ह्यूमन बॉडी, आप जानते हैं कि क्या है भाई, और देखिए अब दूसरा भी पढ़ लें, नहीं तो आप समझ ही जाएंगे। कह रहा है its secrete come out from a characteristic type of cells and it alkaline, ठीक है। ऐसा करे स्रावित भी करता है भाई। अभी दोनों, पहली बात तो आपको बता दोनों के बीच की कड़ी भी है, अंतःस्रावी और बहिःस्रावी, ठीक है। अ, तीसरी बात कह रहा है its secretion is said to be complete digestive juice, और इसके स्रावण से जो डाइजेस्टिव जूस होता है वो भी स्रावित होता है। कह रहा है these characteristics are, ये तीनों लक्षण किसमें पाए जाते हैं? कह रहा है स्प्लीन में, प्लीहा में, कि लीवर में, लीवर तो है नहीं कि बड़ी ग्रंथि है, सलाइवरी ग्लैंड में तो ये है तो नहीं भाई, ये भी, अ, सबसे बड़ी ग्रंथि कहाँ है, प्लीहा भी नहीं है, तो कौन सी है? Pancreas is the right answer, pancreas, ठीक है, अग्नाशय, ठीक है। चलिए आज के हमारे इस लेक्चर में दोस्त हम आपको बता दें 25 प्रश्न लेकर के आए थे और इसके बाद जो लेक्चर होने वाले हैं वो भी मजेदार होने वाले हैं, लेकिन आप लोगों ने तो दो दिन से दिल ही खुश कर दिया है, ठीक है, पूछिए मत, अभी और दमदार लेक्चर होने वाले हैं। लेकिन हाँ, जाते जाते एक बार वीडियो को आप लोग लाइक करना ना भूलें दोस्त। चलिए ओके, थैंक यू।